हेलो दोस्तो मेरा नाम है विभब और आज की इस वीडियो में मैं आपको explain करने वाला हूँ हमारे class 11th के physical education book के unit number 8 fundamentals of technology and biomechanics in sports को तो दोस्तो यह वीडियो है यह according to the news labels है 2024-25 तो इस वीडियो को दोस्तो end तक देखेगा तो without wasting any time हम start करते हैं इस chapter को तो सबसे पहले दोस्तो हम देख लेते हैं इस unit के content को मतलब दोस्तो में इस chapter में कौन-कौन से topics को cover करना है तो इसमें सबसे पहले topic के दोस्तो हमारा definition and importance of kinsiology and biomechanics in sports second topic के दोस्तो हमारा principles of biomechanics third topic के दोस्तो हमारा kinetics and kinematics in sports फॉर्ट टोपिक है दोस्तों हमारा types of body movements जिसमें हम देखेंगे flexion, extension, abduction, addiction, rotation, circumduction, supination and pronation को और लास्ट टोपिक है दोस्तों हमारा axis and planes, concept and its application in body movements तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टोपिक से जो की है दोस्तों हमारा definition and importance of kinciology and biomechanics in sports को तो सबसे पहले हम देख लेते हैं किंसियोलोजी का मेनिंग और डेफिनेशन तो दोस्तों जो किंसियोलोजी वर्ड है वो डिराइब होता है दो ग्रिक वर्ड से पहला वर्ड है केनिसिस और दूसरा वर्ड है लोगोस केनिसिस का मतलब होता है मोसन और लोगोस का मतलब होता ह तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि केंसियोजी का मतलब होता है मोशन की स्टड़ी इसके अलावा केंशियोजी के एक ओर डफिनेशन है एक हमारी ब्रांच है जिसमें हम हम हुमन बॉडी के मूव्मेंट के बारे में जानते हैं अब हम देख लेते हैं meaning or definition biomechanics का तो दोस्तों जो biomechanics word है वो भी दोस्तों दो अलग-अलग words का combination है पहला word है bio और दूसरा word है mechanics, bio का मतलब होता living things और mechanics का मतलब होता है field of physics तो हम कह सकते हैं कि biomechanics is a branch of science which deal with the force related to the body movements of any person तो biomechanics एक वो branch है जो deal करती है कि अगर कोई भी person अपना movement कर रहा है body का या किसी भी part का movement कर रहा है तो उस movement पे कौन सा force लग रहा है तो इस चीज़ की study ही हमारी biomechanics होती है अब हम देख लेते हैं importance of kinsiology and biomechanics in sports इसमें सबसे पहला point है to understand human movement जो भी human है जो भी person है उसकी movements के बारे में हमें knowledge मिलती है second point है knowing about the forces on the body means जूभी forces human body पे लग रही है उनके बारे में हमें knowledge मिलती है third point है prevent injuries जब हमें अपने body के movements के बारे में पता होगा तब हम prevent रह सकते हैं injuries से और हमें पता होगा कि ये कौन सी forces लग रही है कितनी forces लग रही है तो इस तरीके से हम अपने आपको injuries से prevent कर सकते है fourth point है correct movement हमें correct movement पता लगता है कि हमें कैसे movement करना चाहिए हमें हमारी body का और last point है efficiency of movement is great कोई भी person अगर उसे अपनी bio mechanics पता है या किनसी लोजी पता है means अपनी body में जो भी forces लग रही है उसके बारे में पता है और उसके जो body के movements होंगे उनके बारे में पता है कि कैसे वो होते है और कैसे उन्हें करना चाहिए तो obvious सी बात है कि जो उनकी working efficiency है या कोई भी वो sports खेल रहे हैं like मैं गर badminton खेल रहा हूँ तो मेरा जो smash मारने का तरीका है कि मैं इस angle से smash मारूँगा तो इतना smash लगेगा तो मैं उसी angle से मारने के try करूँगा न तो means उसका game भी improve हो रहा है तो इसी को हम efficiency बोलेंगे Second topic है दोस्तो हमारा principles of biomechanics तो दोस्तो principles of biomechanics में हम Newton के laws को देखेंगे और उनका sports में क्या application है ये भी समझेंगे तो basically Newton के तीन laws है सबसे पहला law है law of inertia Second law है law of acceleration और third है law of action and reaction तो आईए हम एक एक करके इन तीनो laws को देखते हैं तो सबसे पहला है law of inertia तो ये law ये कहता है कि अगर कोई object rest में है तो वो rest में ही रहेगा और अगर कोई object motion में है तो वो motion में ही रहेगा जब तक उस पर कोई external force apply नहीं किया जाता है For example, अगर एक ball table पर पड़ी हुई है तो वो वहीं पर पड़ी हुई रहेगी जब तक उस पर कोई external force नहीं लगाई जाए वहीं पर अगर कोई ball motion में है तो वो motion में ही रहेगी जब तक उसे किसी external force से रोका ना जाए अब हम देख लेते हैं कि इस law का मतलब जो law है law of inertia इसका sports में क्या application है तो जब हम किसी भी चीज की starting करते हैं जैसे running की starting, javelin through की starting तो वहाँ पर law of inertia apply होता है Second law है law of acceleration law of acceleration ये state करता है कि change in motion directly proportional होता है force producing it के और inversely proportional होता है mass के दोस्तो चेंज in motion का मतलब होता है acceleration मतलब acceleration directly proportional होता है force producing it के और inversely proportional होता है mass के दोस्तो इसको हम एक example से समझते हैं इस definition में हमारे पास दो points है पहला है acceleration directly proportional होता है force producing it के और second है कि acceleration inversely proportional होता है mass के तो हम एक एक करके इसको देखते हैं पहला कि acceleration directly proportional है force producing it के for example हम किसी भी wooden box पर 1 newton का force लगा रहे हैं तो उसमें कुछ acceleration आएगा और वहीं पर अगर हम उस wooden box में 5 newton का force लगाएंगे तो उसमें ज़्यादा acceleration होगा तो इससे ये proof होता है कि जितना भी हम force apply करते हैं किसी भी object पर उतना ही उसका acceleration होता है अगर हम कम force apply करेंगे तो कम acceleration होगा और अगर हम ज़्यादा force apply करेंगे तो उसको ज़्यादा acceleration मिलेगा वहीं इसका second case है कि acceleration inversely proportional है mass के for example अगर हमारे पास एक 1 kg का wooden block है और एक 10 kg का wooden block है और दोनों में हम same force लगा रहे हैं तो जो 1 kg का block होगा उसको ज़्यादा acceleration मिलेगा वहीं पर जो 10 kg वाला block है उसको कम acceleration मिलेगा और ऐसा इसले हुआ क्योंकि दोनों के mass में difference है अब हम देख लेते हैं दोस्तों कि ये जो law है law of acceleration इसका sports में क्या application है तो दोस्तों इस law का application javelin through में है javelin को ज़्यादा force से फेका जाए तो उसको ज़्यादा distance और acceleration मिलता है वहीं पर अगर उसको कम force से फेका जाए तो उसका acceleration कम होता है और अगर javelin का weight ज़्यादा होगा तो भी वह ज़्यादा distance को cover नहीं कर पाएगा थार्ड law है law of action and reaction law of action and reaction ये कहता है कि for every action there is an equal and opposite reaction मतलब हर action के लिए equal and opposite reaction होता है for example अगर आप दिबार पर एक पंच मारते हैं तो दिबार से भी आपको उसी force का एक reaction मिलेगा अब हम देख लेते हैं कि ये जो law है law of action and reaction इसका sports में क्या application है तो दोस्तो इस law का application swimming में है जब आप swimming करते हैं तो आप water को backward push करते हैं वही पर water आपको forward push देता है जिसके कारण आप swimming कर बाते हैं और इसका एक और example है running जब आप दोड़ते हैं तब आप ground को backward push देते हैं मतलब आप पीशे की तरफ push करते हैं वही पर ground आपको forward push देता है जिससे आप आगे की तरफ दोड़ पाते हैं next topic है दोस्तो हमारा kinetics and kinematics in sports तो सबसे परल हम देख लेते हैं कि kinetics होता क्या है तो दोस्तो kinetics जो है वो deal करता है forces से जो की affect करती है हर object की motion को इस sports में भी दोस्तो kinetics का काफी ज़धा influence है athletes के movements पे for example जब दोस्तो एक baseball player अपने bet को swing करता है उस समय पर दोस्तो वो क्या करता है उस समय पर वो force को apply करता है जिससे दोस्तो जो ball उसके पास आएगी उस पे जब bet लगेगा तो उससे उसकी speed और उससे उसकी trajectory ये दोनों चीज़ determine होगी अगर दोस्तो coaches के पास kinetics की अच्छी understanding होगी तो उससे दोस्तो वो athletes की performance को भी analyze करकर उसको optimize करने में help कर सकते हैं उनकी दोस्तो performance को, technique को, strength को भी improve करने में मदद कर सकते हैं next अब हम देख लेते हैं कि kinematics क्या होता है तो दोस्तो जो kinematics होता है वो किसी भी object के motion पर focus करता है यहाँ पर दोस्तो forces को consider नहीं किया जाता है sports में दोस्तो जो kinematics है वो help करता है describe करने में, analyze करने में athletes के motion को जैसे की speed, acceleration, direction, इन सभी चीजों को इसका example है जब दोस्तो कोई भी sprinter दोड़ता है उस समय पर दोस्तो वो अपने आप ही दोड़ रहा है उस पर दोस्तो कोई भी external force apply नहीं हो रहा है तो यहीं पर दोस्तो kinematics का concept आता है तो variance की help से हम athletes के technique को improve करने में help कर सकते हैं उसके बदध दोस्तो अगर coaches को, sports, scientists को इन सब के पास अगर kinetics, kinematics की अचछी understanding होगी तो इससे दोस्तो वो athletes के performance को improve कर सकते हैं kinetics और kinematics की help से दोस्तो वो identify कर सकते हैं athletes के strength को और उनकी technique को भी enhance करने में help कर सकते हैं और दोस्तो काइनेटिक्स और काइनामेटिक्स की जो नॉलेज है वो दोस्तो काफी जदा वैल्यूवल है, काफी जदा हेलफुल है, इंजिरी प्रिवेंशन से बचने के लिए, स्किल को डबलपमेंट करने के लिए और दोस्तो एथलीट्स को उनकी पीक परफॉर्मेंस तक पहुचाने के लिए, तो दोस्तो हम लाश्ट में कहा सकते हैं कि जो काइनेटिक्स और काइनामेटिक्स है, वो दोस्तो कोचिस को हेल्प करती है, कि वो दोस्तो एथलीट्स को उनके दोस्तो स्किल्स को बढ़ाने में हेल्प करें, उनकी परफॉर्मेंस को मैक्सिमाइज कर में help करें और दोस्तो athletes को help करें ताकि वो अपने game के top पर पहुँच पाए तो यही सब था दोस्तो kinetics और kinematics के बारे में next topic दोस्तो मरा types of body movements जिसमें हम देखेंगे flexion को extension को abduction को addiction को rotation को circumduction को supination को and pronation को तो सबसे पहला है flexion जब भी दो joints के बीच का angle जो है वो reduce होता है that is called flexion second extension जब भी दो joints के बीच का angle increase होता है that is called extension for example जब आप अपने elbows को bend करते हैं तो उसको हम flexion बोलेंगे अगर आप उसे वापस अपने position पर लेकर आ जाते हैं तो उसको हम extension बोलेंगे जैसा कि आपको side में image में भी दिख रहा होगा third है हमारा abduction abduction में हम अपनी body के limb को अपने midline से दूर लेकर जाते हैं midline दोस्तों एक imaginary line होती है जो कि हमारे body के बिल्कुल बीच से पास होती है fourth है हमारा abduction, abduction में हम अपनी body के limb को अपने midline के पास लेकर आते हैं for example जब भी हम अपने हाथ को अपने midline से बाहर लेकर जा रहे हैं या फिर अपने पैर को midline से बाहर लेकर जा रहे हैं so this will be known as abduction और जब हम वापस लेकर आते हैं towards the midline that is called abduction next है हमारा circumduction circumduction जो है वो एक ऐसा movement है जहां पे flexion, extension, abduction, adduction चारो ही तरह के movements जो हैं वो एक साथ होते हैं example में दोस्तों जो हमारा ball and socket joint होता है उसमें circumduction होता है अब दोस्तों जो आपके screen पे video आ रही है उसको आप ध्यान से देखिए इस video से दोस्तों आप circumduction को बहुत ही अच्छे से समझ जाएंगे दोस्तों circumduction में जब हमारा arm move करता है तब दोस्तों वो एक cone बनाता है जैसे कि आप image में भी देख पा रहे होंगे next है हमारा rotation rotation तब possible होता है जब एक bone जो है वो as a axis काम करती है और दूसरी bone जो है वो उस पर rotate करते हैं तब वहाँ पर होता है rotation for example अगर हम अपने neck को right या फिर left लेकर जाते हैं तो this is called rotation next है हमारा supination जब हमारा जो palm है वो upward direction में face कर रहा होता है that is called supination और last दोस्तों हमारा pronation जब हमारा जो palm है वो downward direction में face कर रहा होता है that is called pronation last topic है दोस्तों हमारा axis and planes concept and its application in body movements जब भी body में किसी भी तरीके का movement होता है तो वहाँ पे कम से कम एक axis और एक plane involved होता है तो अब दोस्तों आप लोग सोच रहोंगे कि axis क्या होता है plane क्या होता है तो मैं अब आपको बता देता हूँ तो axis जो है वो imaginary line है जिसके around movement होता है मतलब दोस्तों जो axis है वो एक imaginary line है actual में कोई एक ऐसी line exist नहीं करती है हमारी body में और दोस्तों जो plane है वो एक imaginary surface है जो actual में move करती है तो जो plane और axis है वो दोनों ही imaginary है लेकिन हम movement की study करने के लिए types of movement का पता लगाने के लिए हम axis और planes को पढ़ते हैं फिर हम बात करें कि जो axis है और जो planes है वो कितने types के होते हैं तो दोस्तों जो axis है और जो planes है वो दोनों ही दोस्तों तीन-तीन types के होते हैं और दोस्तों ये तीनो axis तीनो planes एक दूसरे के mutually perpendicular होते हैं तो चलिए हम सबसे पहले समझ लेते हैं types of planes को, सबसे पहला है transverse plane, तो transverse plane हमारी body को upper and lower part में divide करता है, second है sagetal plane, तो sagetal plane हमारी body को right and left half में divide करता है, और last है frontal plane, तो frontal plane हमारी body को front and back half में divide करता है, जैसे कि आपको image में भी दिख रहा होगा, अब हम समझ लेते हैं types of axis को, तो दोस्तु जो axis है वो भी तीन तरीके की होती है, सबसे पहला है vertical axis, तो दोस्तु जो vertical axis है वो एक ऐसी line है, जो हमारी body के बीच से जाती है, उपर से नीचे तक, और vertical axis transverse plane के perpendicular होती है, second है दोस्त हमारा frontal axis, frontal axis का मतलब ऐसी axis जो कि right side से जाएगी और left side से निकल जाएगी, और frontal axis, sagittal plane के perpendicular होती है, और third है हमारा sagittal axis, sagittal axis जो होती है, वो हमारी body के front side से जाती है, and back side से निकल जाती है, मतलब दोस्तु जो sagittal axis होती है, वो हमारी body के आगे से आती है, पीछे से निकल जाती है और sagittal axis frontal plane के perpendicular होती है अब हम समझ लेते हैं application in movements मतलब दोस्तों जो हमने ये planes पड़े, ये हमने axis पड़े, उनके types पड़े इनका जो अभी-भी हमने थोड़ देर पहले जो अलग-अलग movements पड़े थे उन में इनका क्या role है, तो मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ transverse plane और vertical axis इन दोनों के involvement में rotation जो movement है, वो होता है sagittal plane और frontal axis के involvement में flexion and extension जो movement है, ये होता है और last is frontal plane और sagittal axis इन दोनों के involvement में abduction and adduction जो movements होते हैं, ये हो पाता है तो यहाँ पर दोस्तों यह जो हमारा यूनिट है यूनिट नमबर एट फंडामेंटल्स ओफ किंसिलोजी एंड बायो मेकैनिक्स इन स्पोर्स यह दोस्तों यहाँ पर खतम होता है